Delhi NCR में चली तेज हवाओं और हल्की बूंदाबांदी के बाद मौसम अच्छा हो गया है और जो पोल्यूशन जो बढ़ रहा था उससे भी लोगों को राहत मिल गई है। तो इस वक्त मैं इंडिया गेट पर हूँ, यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ कि आज मौसम किस तरह का है। मौसम आप देखेंगे साफ नज़र आ रहा है। बस बादल की बात करूँ अगर मैं तो फ़िलहाल कुछ दिनों के लिए जो मौसम विभाग है उसका कहना है कि आज की अगर बात करें तो आज हल्की बारिश की संभावना है, लेकिन अभी फ़िलहाल सनलाइट आप देख रहे होंगे कि धीरे धीरे बढ़ रही है, लेकिन शाम तक हल्की बारिश हो सकती है। जिस तरह से कल बारिश हुई थी ऐसे ही आज भी संभावना है बारिश की। और आप देखेंगे Delhi और आसपास का जो इलाका है सभी जगहों पर बारिश हुई है, वो चाहे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, यूपी, तो इलाके हैं सभी जगहों पर कल बारिश हुई, जिसकी वजह से तापमान इन सारे इलाकों में तापमान में गिरावट भी देखने को मिली है। और अगर मैं पहाड़ों की बात करूँ तो पहाड़ों पर जो ऊपरी हिस्सा है उधर भी काफ़ी बर्फबारी हो गई है और नीचे की तरफ बारिश हुई है। तो इसी वजह से आप देखेंगे जो इधर का जो इलाका है, मैदानी इलाके में, Delhi के आसपास इलाके में आप देखें हल्की आज ठंड भी महसूस हो रही है, क्योंकि तमाम लोग आपको दिखेंगे जो कि आज फुल स्लीव्स में लोग आ गए हैं। जो लोग पिछले दिनों तक गर्मी से जो परेशान थे उनके लिए अच्छी खबर है और मौसम अच्छा हो चुका है, मौसम घूमने वाला है Delhi का मौसम। तो ये इंडिया गेट पर इसीलिए आप देखेंगे हर तरफ लोग मौसम का मज़ा लेने के लिए आ गए हैं सुबह ही। तो अगर मैं तापमान की बात करूँ, आज का तापमान कितना है, तो अगर मैं आपको बताऊँ तो आज न्यूनतम तापमान जो है वो है 20 डिग्री सेल्सियस और जो अधिकतम तापमान है वो 31 डिग्री सेल्सियस। न्यूनतम तापमान जो पिछले दिनों तक 23-24 डिग्री सेल्सियस तक चल रहा था उसमें गिरावट आई है और वो आज 20 डिग्री सेल्सियस तक दर्ज किया गया है। और अधिकतम तापमान जो पिछले दिनों तक 35, 36, 37 डिग्री सेल्सियस था वो आज गिरकर 31 डिग्री सेल्सियस हो चुका है। तो देखेंगे आप तापमान में भी काफ़ी गिरावट, 3 से 4 डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। और तापमान कम होने की वजह से मौसम अच्छा है, चूँकि सर्दियों ने एक तरह से ऐसा लग रहा है कि दस्तक दे दी है, लेकिन मौसम विभाग का कहना है कि फ़िलहाल एक दो दिन तक इसी तरह से मौसम रहेगा, लेकिन फिर एक दो डिग्री बढ़ेगा। लेकिन ज़्यादा जिस तरह से आप पिछले दिनों तापमान देख रहे थे, तापमान बढ़ा हुआ था, गर्मी, वो गर्मी अब लौट कर नहीं आएगी। धीरे धीरे गर्मी जा रही, गर्मी विदा ले रही है और सर्दी सर्दियों ने दस्तक दे दी है। बारिश की वजह से अच्छी बात यह है कि जो है आज Delhi की बात करूँ तो जो आप जो अभी तक पोल्यूशन था उससे काफ़ी राहत मिल गई है। जो अभी 223, 223 के आसपास Delhi ओवरऑल जो दिख रहा था ए क्यू आई, वो उससे भी आज काफ़ी अच्छा है, मौसम अच्छा हो गया है, हवा साफ है, इसलिए Delhi आप घूमने फिरने के लिए बाहर निकल सकते हैं। कैमरा पर्सन रोहित के साथ मैं शालिनी वाजपेयी, TV9.